हे गाइस, आज हम बात करेंगे एक Ceiling Fan के बारे में। और ये वाला जो मैंने Ceiling Fan परचेस किया है ये है क्रॉम्पटन का, जो उसका मॉडल है वो है अल्फा ब्रेज। और ये वाला जो फ़ैन है ये पर्टिकुलरली ऑफलाइन मार्केट के लिए ही बना हुआ है। आ, ये वाला फ़ैन आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। और क्रॉम्पटन एक इंडियन ब्रांड है, जो होता है प्राइस टू परफॉर्मेंस, वो आपको यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से देखने को मिलेगा। और ये जो फ़ैन है इसमें आपको 1200 mm का जो विंग होता है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे थ्री विंग्स आपको मिलता है। और इसका जो मोटर यूज़ किया गया है वो कॉपर बाइंडिंग का मोटर यूज़ किया गया है। फ़ैन बहुत दिन तक आपका चलेगा, क्योंकि बहुत सारे फ़ैन में आपको एल्यूमिनियम बाइंडिंग मिलता है, जिससे उस फ़ैन का परफॉर्मेंस या एक साल में ख़राब हो जाता है। पर इसमें कॉपर बाइंडिंग का यूज़ किया गया है तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा समय तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। इस पर आपको फाइव स्पीड मिल जाता है। तो मैं यहाँ पे अनबॉक्सिंग आपको दिखा देता हूँ। अनबॉक्सिंग क्या, ये एक्चुअली सिक्स मंथ का मेरा रिव्यू है इस फ़ैन के बारे में। सिक्स मंथ पहले मैंने ये फ़ैन को बाय किया था और आज मैं इस फ़ैन का आपको रिव्यू दूंगा। यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डेट का मेंशन किया गया है इलेवन ट्वेंटी ट्वेंटी टू ये मैन्युफैक्चरिंग हुआ था। और एक बेस्ट बात आपको बताऊं तो ये फ़ैन में आपको टू इयर्स का वारंटी आपको मिल जाएगा। ये फ़ैन वन स्टार रेटेड है, पर वन स्टार का मतलब ये नहीं कि ये फ़ैन बेकार है, क्योंकि ये फ़ैन इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम यूज़ करता है वन स्टार होने के बाद भी। और यहाँ पे इसका एमआरपी लिखा हुआ है two thousand three hundred forty nine rupees, पर ये इसका एक्चुअल एमआरपी नहीं है। मैं आपको आगे बताऊंगा इसका एक्चुअल एमआरपी कितना है। तो जैसा मैंने आपको बताया था, ये फ़ैन में आपको वन स्टार रेटिंग मिलता है। ये फ़ैन फिफ्टी वाट कंज्यूम करता है और इसका जो मोटर का जो आरपीएम है वो है three hundred eighty five RPM ये मूवमेंट करता है इसका मोटर। जो इस फ़ैन में आपको एयर डिलीवरी मिलता है वो है two hundred ten C M M. C M M का मतलब है क्यूबिक मीटर पर मिनट, ये कितना आपको एयर थ्रो करेगा पर मिनट में, तो इसका यहाँ पे मेंशन है। और इसमें फाइव स्पीड कंट्रोलर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा कि इसका स्पीड आपको एक्चुअल में कितना स्पीड मिलता है। और ये रेगुलेटर से कंट्रोल होता है, जैसा मैंने यहाँ पे बताया था।
और इसका जो मोटर है डबल बॉल बेयरिंग इस पे यूज़ किया गया है, इसके टॉप साइड पे और एक बॉटम साइड पे यहाँ पे टू डबल बॉल बेयरिंग का यूज़ किया गया है। इसमें जो बड़ा बड़ा बॉक्स है इसमें आपको फ़ैन का मोटर मिलेगा और यहाँ पे जो रॉड मिलता है डाउन रॉड वो मिलता है और यहाँ पे जो कप मिलता है फ़ैन के टॉप साइड में लगाने के लिए वो मिलता है, सेफ्टी केबल और इस यहाँ पे कुछ नॉट बोल्ट कुछ मिलता है। जो मैंने कलर लिया है वो ब्राउन कलर का लिया है। इसमें आपको ब्राउन भी मिलता है, वाइट भी मिलता है, दो कलर में ये अवेलेबल है। और इसमें एंटी रस्ट का कोटिंग यूज़ किया गया है, तो इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे अगर रूम में मॉइस्चर हो जाता है तो कभी-कभी आप देखते हो कोई भी मतलब चीप अगर आप मेटल कोई भी यूज़ करते हो उस पर रस्टिंग आ जाता है धीरे-धीरे, पर इसमें ऐसा कुछ नहीं आएगा। Over the long period of time आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और अभी तक तो मुझे ऐसा कुछ मतलब प्रॉब्लम नहीं हुआ, तो मेरे हिसाब से ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। अगर आपको ये लेना है तो ऑफलाइन से बाय कर सकते हैं, क्योंकि ऑफलाइन से आप ऑफलाइन में आपको ज़्यादा अच्छा प्राइस में ये मिल। और ये मुझे पड़ा अराउंड अठारह सौ रुपीज़ का, यानी कि एटीन हंड्रेड रुपीज़ का ये मुझे पड़ा। पर ऑनलाइन में यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ का मिलता है। अगर आपको ये लेना है तो मैं ऑनलाइन का भी लिंक दे दूँगा। मैं प्रीफर करूँगा कि आप लोग ऑफलाइन से लो तो आपको बेटर डील मिलेगा। तो कैसा लगा वीडियो प्लीज़ अपना ओपिनियन शेयर कीजिए। तो मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।